हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। चलिए आज मैं आपको बहुत ही एक अच्छी चीज़ लेकर आया हूँ आप लोगों के लिए, बहुत बेहतरीन है वो ऐप। आप थंबनेल पढ़ के जान गए होंगे कि मैं क्या बताने वाला हूँ। जी हाँ, आपका फ़ोन अगर कोई अनलॉक करने का कोशिश करता है या टच करता है तो उसका जो फ़ोटो है कैप्चर हो जाएगा। आप जान सकते हैं कि आपका फ़ोन किसने छुआ था। जिस किसी ने भी आपका फ़ोन टच करेगा उसका जो फ़ोटो है वो कैप्चर हो जाएगा। तो बहुत ही आसान एक काम है, मैं आपको बताऊंगा कि इसको कहाँ से डाउनलोड करना है, उस ऐप का नाम क्या है, कैसे उसका सेटिंग। देखिए इसका सेटिंग थोड़ा डिफरेंट है, मैं आपको हर वीडियो में बोलता हूँ डिफरेंट, बट मैं बता रहा हूँ आप इसको बहुत ही आसानी से सेट नहीं कर पाएंगे, क्योंकि मुझे भी बहुत टाइम लगा था सेट करने में, मुझे समझना पड़ा आखिर हो क्या रहा है। इसकी सेटिंग बहुत थोड़ा डिफरेंट दिया हुआ है। सो मैं आपको सब कुछ बताऊँगा वन बाय वन करके। सो नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ रामबली और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल टेक्निकल रामबली। चलिए मैं वीडियो को शुरू करता हूँ, बट इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और घंटी को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर ले, ताकि जब भी हम अगला वीडियो अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, ऐप को डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद आपको देखिए यहाँ नेक्स्ट पर आएगा, नेक्स्ट नेक्स्ट करिएगा, नेक्स्ट करिए, नेक्स्ट करिए, फिनिश कर दीजिए। अभी आपका मेन काम यहाँ से शुरू होता है। सो चलिए मैं शुरू करता हूँ। सेटिंग में आ जाइएगा और यहाँ पे आने के बाद देखिए include list app, launched apps in reports, बाकी चीज़ें इसमें देखिए बहुत सब कुछ है। अभी आप यहाँ देखिए, यहाँ एक ऑप्शन दिखेगा फेलेड अनलॉक अटेम्प्ट मॉनिटरिंग, ठीक है। आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर जाएगा एक्टिव पर। देखिए एक्टिव है, अनइंस्टॉल है, कैंसिल है, तो आप एक्टिवेट पर क्लिक कीजिएगा और ओके कर दीजिएगा। ठीक है, ये आपका हो गया। अभी आपको एक और अटेम्प्ट है, देख लीजिएगा। बाकी इसमें सब कुछ सही हो गया सेटिंग। और ऊपर में इंक्लूड लॉन्चेड रिपोर्ट, इसको अगर करते हैं तो ये आपसे ऐप एक्सेस करने के लिए बोलेगा। ठीक है, तो आप यहाँ पाएंगे, इस पर क्लिक करेंगे, इसको ऑन कर लेंगे। ठीक है, परमिट कर देंगे यूज करने के लिए, एक्सेस हो जाएगा। इसके बाद आपका ये सब कुछ कंप्लीट, इसका सेटिंग वेटिंग हो गया। बाकी यहाँ से आप डार्क मोड हटा सकते हैं, मैं लाइट कर लेता हूँ। और रिस्टार ऐप, अच्छा रिस्टार करने के लिए बोला, चलिए मैं कोई बात नहीं। बाकी सब चीज़ हो गया। मैं आपको अनलॉक करके दिखाता हूँ। ठीक है, मैं अनलॉक करके दिखाता हूँ, देखिएगा मेरा फ़ोटो जो है कैप्चर कर लेगा। सो चलिए मैं करके दिखाता हूँ। और हाँ देखिए, आपको एक चीज़ बताने के लिए मैं भूल गया। अभी आपको ये दिख रहा होगा एक बटन जैसा, इसमें सर्कल है, उसमें एक, एक खड़ी पाई जैसा दिख रहा है। आप इसको टच करेंगे और फिर यहाँ ओके कर देंगे तो अभी आपको यहाँ जैसे मैंने बताया, आप यहाँ पर टच करेंगे तो ग्रीन हो जाएगा, ये ब्लैक रहेगा ऐसा। तो आप टच करेंगे तो अलाउ मांगेगा, इसको आप अलाउ कर लेंगे तो ग्रीन हो जाएगा। अभी ये आपका वर्क फुल्ली करेगा। ठीक है, ये ऐप आपका आपसे वर्क करेगा अच्छे तरह से। तो चलिए मैं स्क्रीन को लॉक करके दिखाता हूँ। ओके, अभी मैं ऐप में जाता हूँ, ये देखिए अट्ठारह मार्च अट्ठा, ठीक है, आठ बज के चौंतीस मिनट हो रहा है, इकतालीस सेकंड पे फ़ोटो कैप्चर कर लिया हुआ है। अभी ये देखिए मैं बाहर में हूँ तो इसलिए पूरा फुल्ली नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो इस हिसाब से आपका फ़ोटो कैप्चर हो जाएगा। अब इसको डिलीट भी कर सकते हैं, जो भी आपका फ़ोन टच करेगा उसका फ़ोटो कैप्चर हो जाएगा। तो आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, मैं लिंक दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में आपको।